Hi everyone, welcome to today's video, जहां पर मैं एड्रेस करने वाला हूं उन सभी बच्चों को जो बच्चे अपना ca inter की तैयारी कर रहे हैं सितंबर 25 या जनवरी 26, हो सकता है थोड़ा सा पहले कर रहे हो, या फिर वो बच्चे जो थोड़ा सा लेट हो गए हैं, मतलब मई 25 अटेम्प्ट। अगर आप ये पर्टिकुलर अटेम्प्ट्स में प्लानिंग कर रहे हैं तो ये वीडियो पूरा पूरा सुनिएगा। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको ये बताऊंगा कि एडवांस अकाउंट्स आपको कैसे प्लान करना चाहिए, एडवांस अकाउंट्स में आप किस तरीके से एग्जम्पशन ला सकते हो और why you should consider my classes, my lectures for your entire CA inter के जर्नी के लिए। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूंगा, अगर आपने अभी रिसेंटली अपना सीए फाउंडेशन का एग्जाम क्लियर किया है तो बहुत अच्छी बात है। देखिए नंबर कितने भी आए हों उससे फर्क नहीं पड़ता। मैं खुद एक एवरेज स्टूडेंट था, मेरे भी मार्क्स ज्यादा अच्छे नहीं थे, बट मैं आज चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, आज एक सक्सेसफुल चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं और मुझे उस पर गर्व है। तो डेफिनेटली मुझे यकीन है कि आपको भी एक दिन अपने ऊपर गर्व होगा। चलिए अब बात करते हैं पूरे सब्जेक्ट्स के बारे में, एडवांस अकाउंट के सब्जेक्ट के बारे में और मेरे बारे में। ठीक है, मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, थोड़ा सा वीडियो हो सकता है बड़ा हो, बट पूरा वीडियो सुनिएगा। भले आप मेरे क्लासेस नहीं भी लेना चाहते हो, आपने कहीं और से क्लासेस प्लान कर ली है, फिर भी मैं आपको कहूंगा कि आप पूरा वीडियो जरूर सुनिएगा, क्योंकि इस वीडियो के थ्रू आपको यह समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से ये आदमी आपके साथ खड़ा हो सकता है, एग्जाम तक आपको कैसे हेल्प करवा सकता है। जितनी हेल्प, जितनी आपको मेहनत करनी चाहिए उतनी ही इक्वल मेहनत आपके साथ मैं कैसे कर सकता हूं और आपको एग्जाम में पास होने के लिए, एग्जाम्पशन डालने के लिए क्या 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 आपको जरूरत पड़ सकती है, वो चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैं खुद चार्टर्ड अकाउंटेंट बना 2011 में और तब से लेकर मैं अभी तक पढ़ा रहा हूं। मैंने स्टार्टिंग में प्रैक्टिस भी किया था सात आठ साल और मेरा जो कोर प्रैक्टिस एरिया था वो था अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पर मैं आपको बताऊंगा आगे अभी इसी वीडियो में कि उसकी क्या रेलेवेंस होती है। तो मैं पिछले तेरह साल से पढ़ा रहा हूं और तेरह साल से मैं ca intermediate के स्टूडेंट्स को एडवांस अकाउंट्स और सीए फाइनल के स्टूडेंट्स को फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, जो कि एडवांस अकाउंट्स का एक हायर वर्जन है, वो पढ़ा रहा हूं। आप बोलोगे सर आप सीए फाउंडेशन में तो पढ़ाते नहीं हो, हम तो सीए फाउंडेशन किसी और अकाउंट्स के फैकल्टी से पढ़ के आए हैं, हम वहां पर बहुत ही ज्यादा सेटिस्फाइड थे सर, हमें तो मजा, हमें तो ऐसा लग रहा है कि हम उसी फैकल्टी को कंटिन्यू करें। डेफिनेटली बेटा आप सही सोच रहे हो, अगर मैं आपकी जगह पे होता तो प्राइमा फेसी मेरे मन में भी यही आता, बट आपको क्या होना, आपके मन में क्या जो चल रहा है उसमें कहां कहां चीजें मिसिंग है वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए क्या होता है कि सीए फाउंडेशन का जो अकाउंट्स होता है वो मोर ओवर आपके स्कूल के अकाउंट्स, स्कूल में जो आपने इलेवन ट्वेल्थ क्लास में जो आपने अकाउंट्स पढ़ा था उसके ऊपर बेस्ड होता है। तो बहुत ज्यादा हाई चांसेस हैं कि जिस फैकल्टी से आप पढ़ के आए होंगे वो फैकल्टी डेफिनेटली आइदर इलेवन ट्वेल्थ के अकाउंट्स को भी पढ़ाता होगा या फिर वो फैकल्टी डेफिनेटली सीए फाइनल के अकाउंट्स को तो बिल्कुल नहीं पढ़ा रहा होगा। ऐसा डेफिनेटली पॉसिबल है बिकॉज एक फैकल्टी फाउंडेशन, इंटर, फाइनल तीनों लेवल पर पढ़ा ही नहीं सकता। तो मेरा यह कहना है कि जो अकाउंट्स आप पढ़ के आए हो फाउंडेशन लेवल पर, या फिर अभी तक आपने अगर बीकॉम में अकाउंट्स पढ़ा है, उसका मेजरली बेस आपका इलेवन ट्वेल्थ का था, ठीक है ना।
बट यहां पर इंटरमीडिएट में जो एडवांस अकाउंट्स है उसका कोई भी रेलेवेंस या कोई भी चैप्टर आपके सीए फाउंडेशन से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। जबकि ये जो CA inter का जो एडवांस अकाउंट्स का सब्जेक्ट है, अगर आपने इसको बहुत अच्छे से पढ़ा, आपने अच्छे से उसकी पढ़ाई की, तो इसका कंप्लीटली आपको ये काम आएगा सीए फाइनल में। तो यहां पर आपको एक ऐसा फैकल्टी चूज करना चाहिए जो फैकल्टी आपको सीए फाइनल तक भी ले जा सकता है और सीए फाइनल तक आपको हेल्प कर सकता है, ठीक है। अब आप यहां बोलोगे कि सर कोई बात नहीं, ऐसे भी हम फैकल्टीज को जानते हैं जो CA inter में पढ़ाते हैं और सीए फाइनल में पढ़ाते हैं, आप अकेले थोड़ी हो। बिल्कुल यहां पर भी आप डेफिनेटली ये कहना चाहोगे तो मैं इस पे भी आपको ये बोल दूं कि बेटा आपको ऐसे कई सारे फैकल्टीज मिलेंगे जो सीए फाइनल में भी पढ़ाते हैं मेरी तरह, तो डेफिनेटली आपको वो बेस अच्छे से क्लियर करवा देंगे, डेफिनेटली बहुत अच्छे से करवाएंगे। बट आपको ये भी साथ साथ देखना है कि क्या जय सर की तरह बाकी फैकल्टीज हमें एग्जाम तक रिवीजन lectures प्रोवाइड करते रहेंगे कि नहीं, हमारे डाउट सेशंस हमें देते रहेंगे कि नहीं। मैं स्पेशली बच्चों के लिए एग्जाम टाइम में एक सेपरेट बैच लॉन्च करता हूं जो कि फ्रीली अवेलेबल होता है मेरे स्टूडेंट्स के लिए, जिसको मैं अभ्यास बैच बोलता हूं, रैपिड रिवीजन का नाम देता हूं। तो हम रैपिड रिवीजन बैचेस, अभ्यास बैचेस, आप जाके देख लीजिएगा यूट्यूब पे आपको कई सारे ऐसे हमारे revision lectures dedicated for all our students के लिए होते हैं जो कोई और फैकल्टी नहीं देता है, भले वो सीए फाइनल में पढ़ाते हैं बट डेफिनेटली एग्जाम तक कोई और हेल्प नहीं करता है। एंड डेफिनेटली यहां पर मैं उन सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा जो मेरे खुद के स्टूडेंट रह चुके हैं, वो इस वीडियो के कमेंट में जरूर अपना फीडबैक डालें और अपने जूनियर्स को बताएं कि किस तरीके से जय चावला उनकी मेहनत, उनके ऊपर मेहनत कर सकता है। सो, ये तो थी मेरी बात कि आप यहां पर अगर फाउंडेशन के फैकल्टी को कंसीडर कर रहे हो तो मैं आपको यहां पर यह रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि एक बार हमारे डेमो lectures जरूर देखिएगा और आप अपने सीनियर से जरूर पूछेगा कि किस तरीके से हम कोर्स को कंप्लीट करते हैं और किस तरीके से मैं बच्चों के ऊपर मेहनत करवाता हूं। अब आगे बढ़ते हैं कि why you should consider my classes. बहुत सारे फीचर्स मैं यहां पर आपके लिए लिख के आया हूं, बहुत सारी मेहनत करके आया हूं, ध्यान से सुनिएगा। देखिए हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट क्लैरिटी। अब आप बोलोगे सर वो तो हर कोई देता ही है और हम एक्सपेक्ट तो करते भी है, बिल्कुल डेफिनेटली, पर कंसेप्ट्स को पढ़ाने के लिए आपको अगर मैं बेसिक से स्टार्ट करवाऊं तो ये बहुत जरूरी है कि भाई किसी भी कंसेप्ट को समझाने के लिए अगर मैं बेसिक से शुरू करवाऊं तो आप वो कंसेप्ट कभी भूलोगे नहीं। बहुत सारे कंसेप्ट्स को करवाने के लिए मैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स क्लास में करवाता हूं ताकि जब आप इंस्टीट्यूट के क्वेश्चन करोगे तो वो करने में आपको प्रॉब्लम ना जाए। ये होती है हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट क्लैरिटी। फिर होता है maximum questions practice in the class. कई बार हो सकता है आपने ये सुना हो कि ये फलाना फलाना फैकल्टी क्लास में क्वेश्चंस कम करवाता है, होमवर्क ज्यादा देता है। कई बार आपने सुना होगा कि यार क्वेश्चन करवाए तो जाते हैं पर होमवर्क बहुत ज्यादा मिलता है। तो हमारी क्लास में क्या होता है, होमवर्क होता है डेफिनेटली, होमवर्क के बिना तो पॉसिबल नहीं है कोर्स कंप्लीट करना, बट मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको क्लास में करवाऊं ताकि आप क्लास में ही मेरे से डाउट पूछ सकें, चाहे आप लाइव देख रहे हो, चाहे आप फेस टू फेस कर रहे हो, चाहे आप recorded lectures देख रहे हो, बिकॉज recorded lectures में भी उन बच्चों को फायदा होता है क्योंकि जब लाइव वाला बच्चा डाउट पूछता है तो रिकॉर्डेड वाले बच्चे के डाउट्स अपने आप रिजॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। अब तीसरी बात सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि एडवांस अकाउंट्स का जो सिलेबस है वो बहुत ही वास्ट सिलेबस है, आपने सुना भी होगा, तो बहुत वास्ट सिलेबस है। तो कई बार आपको ऐसा दिखेगा कि कुछ फैकल्टीज आपको 300, 350 घंटे में lectures कंप्लीट करवा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे फैकल्टीज है, with due respect to them, बहुत अच्छे तरीके से हर फैकल्टी अपना अपना कोर्स डिजाइन करता है कि एक एडवांस अकाउंट्स का सब्जेक्ट होता है, कुछ फैकल्टी आपको बोलेंगे कि मेरा कोर्स जो है वो 350 घंटे का है, 300 घंटे का है। ये that is too much, actually that is too much. अगर आपको 300 350 घंटे में अगर सिर्फ एडवांस अकाउंट्स ही करना है तो आप बाकी और कुछ कर ही नहीं पाओगे। और इतना बड़ा अगर 350 घंटे में आप क्लासेस कंप्लीट करोगे तो फिर उसके बाद आप कंपाइल नहीं कर पाओगे पूरे सिलेबस को। फिर कुछ फैकल्टीज आते हैं, फिर कुछ क्लासेस आपको मिलेंगी जहां पर आपको बोला जाएगा कि हम 180 आवर्स में कंप्लीट करवा लेंगे, हम 200 आवर्स में कंप्लीट करवा लेंगे। यहां पर भी एक प्रॉब्लम यह है कि अगर इतना 180 200 आवर्स में अगर सिलेबस को कंप्लीट करवा दिया गया तो फिर इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ छो, छूट छोड़ा जा रहा है, कुछ ना कुछ आपको प्रैक्टिस कम करवाई जा रही है। जो हमारा सिलेबस होता है, मैं मैं जो पर्टिकुलरली ये सिलेबस जो करवाता हूं वो अप्रोक्सीमेटली 230 से 240 आवर्स में लूंगा। मैं आपको पहले दिन ही बता दूंगा कि हमारे 230 से 240 आवर्स लगेंगे। उसका रीजन एकमात्र यह है कि मुझे आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी क्लास में करवानी है और मुझे आपको कंसेप्ट्स की क्लैरिटी भी अच्छे से प्रोवाइड करनी है। फिर आते हैं टेस्ट पर। अगर आप चैप्टर वाइज टेस्ट देना चाहते हो तो मैं आपके हर चैप्टर के बाद टेस्ट टेस्ट आपके लूंगा और आपको चेक करके प्रोवाइड करूंगा। ऐसा कोई और फैकल्टी नहीं कर रहा है पूरे इंडस्ट्री में। तो आपको चैप्टर वाइज टेस्ट दिए जाएंगे, पूरा सिलेबस कंप्लीट होने के बाद आपको फुल टेस्ट भी प्रोवाइड किए जाएंगे। चैप्टर वाइज टेस्ट आपको आ, क्या बोलते हैं, आपको चेक होके भी मिलेंगे, ये आप अपने सीनियर से भी कंफर्म कर सकते हो, ठीक है। क्लास में रेगुलरली रिवीजन्स करवाया जाएगा ताकि आप चैप्टर्स को भूलो ना। उसके बाद मैं आपके साथ लाइव जूम सेशंस लूंगा हर एक चैप्टर कंप्लीट होने के बाद, या फिर Sunday to Sunday weekly basis पर मैं आपके साथ लाइव जूम सेशंस लूंगा और उन जूम सेशंस में आपके डाउट्स को सॉल्व करूंगा। अगर आपके डाउट्स होंगे, अगर आपको कोई गाइडेंस चाहिए, आपको टेस्ट वाले पेपर में कोई प्रॉब्लम थी तो उसके डाउट सॉल्व करूंगा, और इसके अलावा आपके और भी कोई प्रॉब्लम्स होंगी तो वो लाइव जूम सेशंस में एंटरटेन किए जाएंगे, ठीक है, रिविजन्स के साथ साथ। उसके बाद बुक्स की बात करें तो मैं बुक्स पे तो क्या ही बोलूं। बुक्स के मामले में आप अपने सीनियर से जिन्होंने हमारी क्लासेस ली होगी उनसे जरूर एक बार पूछेगा कि जय सर की बुक्स किस तरीके से डेवलप की गई हैं। आपको इसका अंदाजा जब आप क्लासेस लोगे तब मालूम पड़ेगा। मैं फिलहाल आपको बुक्स दिखा देता हूं कि किस तरीके से हमारी बुक्स होती है। ये रहती है हमारी क्वेश्चन बैंक। क्वेश्चन बैंक के बगल में आपको क्यूआर मिलता है। बहुत सारे फीचर्स है पर वीडियो लंबा ना हो इसीलिए मैं आपको स्पेसिफिक फीचर बता देता हूं जो सबसे इंपॉर्टेंट है। ये है क्यूआर का फीचर। क्यूआर का फीचर काम तब करेगा जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा और एग्जाम टाइम में आप किसी क्वेश्चन में अटक रहे हो और वो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है तो आपको बगल में क्यूआर मिल जाएगा। आप स्कैन करके मेरा वीडियो सॉल्यूशन कितनी बार भी देख सकते हो एग्जाम से पहले, ताकि आपका डाउट्स रिजॉल्व हो जाए, आपको डाउट अलग से पूछने की जरूरत ही ना पड़े।
ये है हमारी एएस की टर्म बुक और एडवांस अकाउंट्स की जय। इस तरीके से हम इस बुक को बनाते हैं, जहां पर मेरा पूरा कोशिश होता है कि सारे कंसेप्ट्स को मैं टेबुलर फॉर्म में बताऊं, सारे कंसेप्ट्स के लिए मैं अकाउंटिंग एंट्रीज के थ्रू मैं बच्चों को डिस्कस करूं, क्योंकि उससे बच्चों के प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व होते हैं, उनको जल्दी समझ में आता है। ये किताब को मैंने खुद हैंड राइटिंग करके प्रॉपर अपनी राइटिंग में टाइप करके मैंने बनाया है। मैंने ये किताब अपने किसी स्टाफ से नहीं बनवाई है और ये किताब को इस तरीके से बनाया गया है कि जब आप पहली बार पढ़ोगे और जब आप लास्ट टाइम एग्जाम के टाइम पे पढ़ोगे, आपको ये किताब में सब समझ में आ जाएगा। कोई भी कंसेप्ट को करवाने के लिए मैंने कई सारे एग्जाम्पल्स यहां पर लिखे हुए जो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी भी है और मैं क्लास में इनको सॉल्व करवाता हूं ताकि आपको कंसेप्ट इजीली समझ में आ जाए। तो इस तरीके से हम चलते हैं अपनी क्लास के अंदर बुक्स के साथ। बुक्स का डेमो पीडीएफ आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर देखना, आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से हमने बुक्स को बनाया है। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट खासियत है, मैं जब अपना बैच शुरू करता हूं तो हमेशा स्टार्टिंग के चार पांच दिन बेसिक से शुरू करता हूं। चाहे आपका अकाउंट्स फेवरेट सब्जेक्ट रहा हो, चाहे आपका अकाउंट्स फेवरेट सब्जेक्ट नहीं रहा हो, आपको अकाउंट्स में प्रॉब्लम है, दोनों बच्चों के हिसाब से ये बेसिक्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। चाहे आप डायरेक्ट एंट्री से आ रहे हैं, चाहे आप फाउंडेशन पास होकर आ रहे हैं, ये बेसिक से मेरा स्टार्ट करने का एकमात्र रीजन ये होता है कि जब हम चैप्टर्स पे चलेंगे तो उनकी लिंकिंग बनेगी। ये बेसिक्स ऐसे नहीं होते कि बेसिक्स आपको काम नहीं आएंगे, ये बेसिक्स आपको हर चैप्टर में फिर आगे चल के काम आते हैं। तो स्टार्टिंग के तीन चार lectures आपको बेसिक्स के करने पड़ेंगे मेरे साथ, ताकि आपके हर चैप्टर में वो बेसिक्स काम आए। ठीक है, ऐसा कोई भी फैकल्टी नहीं कर रहा है एडवांस अकाउंट्स में। हाँ, उसके बाद अगर बात करें तो हमारा पास्ट रिजल्ट, अब आप बोलोगे कि सर आप इतनी बड़ी बड़ी बातें कह रहे हो, आपका पास्ट रिजल्ट क्या रहा है, तो मैं आपको अपना पास्ट रिजल्ट भी दिखा देता हूं। मैंने पिछले दो अटेम्प्ट का रिजल्ट कंपाइल किया है। ये है हमारे ca inter के बच्चे जिनकी अकाउंटिंग, जिनकी एआईआर भी आई और जिनके इतने अच्छे मार्क्स भी आए। यश जैन के मार्क्स आए थे 96 मार्क्स मई 24 अटेम्प्ट में, आयुष जाजू के मार्क्स आए थे 92 मार्क्स। ये सब ऑल इंडिया रैंकर्स हैं मेरे, ca inter के रैंकर्स हैं, सीए फाइनल के रैंकर्स हैं। ये रैंकर्स अभी सितंबर 24 अटेम्प्ट के रैंकर्स हैं। और इसके अलावा ये मेरा रिजल्ट है जो कि इतने सारे बच्चों के एग्जाम्पशन आए और अभी भी रिजल्ट अभी कुछ ही दिन पहले आया है, तीन दिन पहले आया है, अभी भी हमारा रिजल्ट कंपाइल हो रहा है जिसमें कई सारे बच्चों की एग्जाम्पशन आई है। अप्रोक्सीमेटली 200 प्लस बच्चों की एग्जाम्पशन आई है सितंबर 24 अटेम्प्ट में। ठीक है, सो ये इस तरीके से हमारा रहता है। मैं आपको अपना पर्सनल व्हाट्सएप नंबर दूंगा, कई फैकल्टी आपको अपना व्हाट्सएप नंबर नहीं देते, मैं आपको अपना पर्सनल व्हाट्सएप नंबर दूंगा, मेरी किताबों में लिखा होगा, जिससे आप मुझसे डायरेक्टली भी कनेक्ट हो सकते हो किसी डाउट के लिए या फिर गाइडेंस के लिए। ठीक है, तो दिस इज व्हाट कि आपको मेरी क्लासेस क्यों कंसिडर करना चाहिए। अब आते हैं कि सर आप सितंबर 25 अटेम्प्ट के लिए कौन सा बैच ला रहे हैं। तो मैं सितंबर 25 अटेम्प्ट के लिए, या फिर अगर किसी का अटेम्प्ट अगर मई 25 भी है, जनवरी 26 है, उनके लिए अगर वो अपनी पढ़ाई कर अभी शुरू करना चाह रहे हैं तो उनके लिए मैं ला रहा हूं Live Guidance Batch. ये Live Guidance Batch में आपको हमारे प्री recorded lectures मिलेंगे। मैं पहले भी कई बार अपने वीडियो में बता चुका हूं, आपको हमारे प्री recorded lectures मिलेंगे, जो lectures मैंने 9th अगस्त 2024 से स्टार्ट कर लिए थे मई 25 अटेम्प्ट और सितंबर 25 अटेम्प्ट के हिसाब से, जहां पर अमेंडमेंट कुछ भी नहीं है, जीरो अमेंडमेंट के साथ है। एडवांस अकाउंट्स में कोई अमेंडमेंट नहीं है। जब भी हम अपने बैचेस शुरू करते हैं तो अगले दो अटेम्प्ट को ध्यान में रखते हुए शुरू करते हैं, तो प्री recorded lectures आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। आपकी मर्जी होगी, चाहे आप recorded lectures को अपने कन्वीनियंस के हिसाब से देखो, दिन में दो lectures देखो, तीन lectures देखो, या फिर आप मेरे बनाए हुए प्लानर के अकॉर्डिंग रोज डेली ढाई बजे दिन में ढाई बजे आप रोज एक लेक्चर देखो जिसको मैं लाइव स्ट्रीमिंग करवाऊंगा आपके ऐप में। ये मेरा बनाया हुआ प्लानर रहेगा, ये जो प्लानर रहेगा, यस, तो ध्यान से देखिए, ये जो अगर आप ये जो आप प्लानर देख रहे हो, ये बेसिकली प्लानर मैंने उस उन बच्चों के लिए बनाया है जो बच्चे हमारे साथ लाइव जुड़ना चाहते हैं 11 नवंबर से, ठीक है। अगर आप मान लो ये लेक्चर 11 नवंबर के बाद देख रहे हो, आप 11 नवंबर के बाद स्टार्ट कर रहे हो, तो भी आप प्रॉपरली lectures देखते जाइएगा, इस सीक्वेंस में देखते जाइएगा, ये सीक्वेंस आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। ये आपको आपके वी स्मार्ट लॉगिन में भी मिल जाएगा, जो टेलीग्राम ग्रुप आपको ज्वाइन करवाया जाएगा उसमें भी आपको ये दिख जाएगा। सो, सबसे पहले हम 10 तारीख को एक लाइव इंट्रोडक्शन सेशन आपके साथ लेंगे, मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से कहानी चलने वाली है। फिर उसके बाद आपको हर दिन एक लेक्चर देखना है, कब कब मैं लाइव आऊंगा उसकी डेट भी आपको पता चलेगी, मैं कैसे कैसे लाइव आऊंगा। जैसे 13 तारीख को मैं लाइव आऊंगा, फिर 17 तारीख को लाइव आऊंगा, फिर उसके बाद मैं 24 तारीख को लाइव आऊंगा, फिर उसके बाद मैं 27 तारीख को लाइव आऊंगा। कब कब मैं लाइव आऊंगा आपको इसकी डिटेल भी आगे चल के पता चल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप के थ्रू आपको पता चल जाएगा कि मैं कितने बजे लाइव आने वाला हूं, ताकि आप पहले से ही प्लान कर लें और मुझसे कनेक्ट हो जाएं। तो ये कंप्लीट प्लानर आपको फॉलो करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि लाइव सिर्फ उन बच्चों के लिए रहेगा कि जो बच्चे हमारे लाइव स्ट्रीमिंग को देखेंगे। अगर आप अपने हिसाब से प्री recorded lectures को अपने मोड में देखना चाहते हो तो भी हमारा आप मेरे साथ लाइव जुड़ सकते हो। बस Live Guidance Batch का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि अगर आप रोज एक लेक्चर डेली बेसिस पे देखते हो तो आपका डिसिप्लिन मेंटेन रहेगा, आप सिलेबस को टाइम पे कंप्लीट कर पाओगे, ठीक है ना। जबकि अगर आप मान लो ये सोच रहे हो कि मैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से lectures देखूं, तो यहां पर आपको खुद ही डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ेगा। टेलीग्राम ग्रुप आपको ज्वाइन करवाया जाएगा, जब आप lectures परचेज कर लोगे तो आपको बैच का ग्रुप ज्वाइन करवाया जाएगा, ठीक है। और उस बैच के ग्रुप के थ्रू मैं आपके साथ कम्युनिकेट करता रहूंगा हमेशा, रोज के रोज बेसिस पर। आप मुझसे उस ग्रुप में डाउट्स भी पूछ सकते हो, मेरे पर्सनल नंबर पे भी आप डाउट्स पूछ सकते हो और ग्रुप में भी डाउट्स पूछ सकते हो, ठीक है। इंट्रो वीडियो मैं लाने वाला हूं 10 तारीख को। 10 तारीख को हमारा इंट्रो वीडियो आएगा। अगर आप ये वीडियो 10 तारीख के बाद देख रहे हो तो कोई बात नहीं, इंट्रो वीडियो आपको यूट्यूब पर भी मिल जाएगा, पर 10 तारीख को हमारा इंट्रो वीडियो आएगा जिसकी सेपरेटली इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी कि कितने बजे आएगा। अब बात करते हैं लास्ट एडवांस अकाउंट्स के सिलेबस के बारे में। सो बच्चों, एडवांस अकाउंट्स का जो सिलेबस है वो 70% उसमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, ठीक है, और 30% अदर टॉपिक्स हैं। अब मैंने आपको जैसा बताया कि why this syllabus is completely different from your CA foundation syllabus, और उसका कोई रेलेवेंस नहीं है। क्यों? देखिए, जहां तक बेसिक्स है कि भाई डेबिट क्रेडिट बैलेंस शीट का बेसिक्स, पी एंड एल का बेसिक्स, वो तो आपको हमेशा काम आएगा। बट होता क्या है कि जहां हमारे मन में आता है कि हम उस फैकल्टी से पढ़े जिस फैकल्टी से हमने फाउंडेशन में पढ़ाया है, हमने फाउंडेशन में पढ़ा है, तो वहां आपको मैं कैसे हेल्प कर सकता हूं, भले मैंने आपको फाउंडेशन में नहीं पढ़ाया होगा, तो वहां मैं आपको ऐसे हेल्प कर सकता हूं कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है उसमें मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है, प्रैक्टिस का एक्सपीरियंस है, मैंने 8 साल तक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के एरिया में प्रैक्टिस किया है। दूसरी बात यह कि मैं खुद सीए फाइनल का सब्जेक्ट पढ़ाता हूं एफआर, जिसमें ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का रेलेवेंस है, 100% सिलेबस वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कवर करता है सीए फाइनल एफआर में भी। तो क्या है, आपको ये फैकल्टी, ऐसा फैकल्टी चूज करना है जिसका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का एक्सपर्टीज हो। बच्चे हमें, मुझे एडवांस अकाउंट्स का किंग बोलते हैं, वो बच्चे बोलते हैं, और वो इसीलिए बोलते हैं क्योंकि उनको पता है कि किस तरीके से मैं उनको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्लास में करवाता हूं और किस तरीके से उनको रिटेन करवाता हूं और मैं उनकी हैंड राइटिंग प्रैक्टिस करवाता हूं ताकि एग्जाम में उनको प्रॉब्लम न जाए।
एज वेल एज ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको रियल लाइफ में भी काम आते हैं। सीए फाइनल के अलावा आपको ये रियल लाइफ में जॉब में प्रैक्टिस करने में भी काम आते हैं, ठीक है ना। और वैसे ही जो अदर टॉपिक्स हैं ये भी आपको रियल लाइफ में काम आते हैं। तो जो ये सिलेबस है, ये सिलेबस कंप्लीटली आपके फाउंडेशन के सिलेबस से डिफरेंट है, एक भी चैप्टर आपका वैसा का वैसा नहीं है। इस वजह से मैं आपको कह रहा हूं कि आप हमारी एक बार डेमो लेक्चर्स जरूर देखिएगा, जिसकी प्लेलिस्ट मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाली है। अब क्या है, वीडियो ज्यादा लंबा ना हो इसलिए मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड कर रहा हूं। आप मेरा इंट्रोडक्शन सेशन जरूर अटेंड करिएगा, या फिर अगर आप वो अटेंड ना कर पाए तो आप मेरे स्टार्टिंग के चार पांच डेमो lectures जरूर देखिएगा, आपको ये समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से मैं आपकी जर्नी बहुत ही अच्छे से स्ट्रॉन्ग तरीके से करवाने वाला हूं ताकि आपका एग्जाम्पशन आ जाए, ठीक है। अगर आपका अकाउंट्स फेवरेट सब्जेक्ट है या फिर आपका अकाउंट्स फेवरेट सब्जेक्ट नहीं भी है, दोनों केसेस में आपको मैं बताऊंगा कि आपको किस तरीके से अकाउंट्स की जर्नी करने वाली है। हाँ, फेवरेट सब्जेक्ट नहीं है तो मेरा यकीन है कि मेरी क्लासेस लेने के बाद विद इन 15 टू 20 डेज आपका ये सब्जेक्ट डेफिनेटली एक फेवरेट सब्जेक्ट बन जाएगा, ठीक है। सो बस इसी के साथ मैं इस लेक्चर को कंक्लूड करने की कोशिश कर रहा हूं और मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को अगर यहां तक सुन चुके हो तो डिस्क्रिप्शन में एक बार जरूर जाके मेरे डेमो डेमो पीडीएफ बुक जरूर देख लेना, डेमो lectures की प्लेलिस्ट जरूर देख लेना, और आपको अगर कुछ और पूछना हो तो इस वीडियो के कमेंट में आप जरूर पूछना, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। और साथ साथ आप मेरा इंट्रोडक्शन लेक्चर जरूर देखिएगा। So thanks a lot guys, अगर यहां तक आ चुके हो तो मैं आपको इतना एश्योर कर सकता हूं कि मैं आपको पास करवा के रहूंगा अगर आप मेरे कहने पर चलोगे, मेरे अकॉर्डिंग अगर आप चीजें फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपकी एग्जाम्पशन तो क्या, मैं आपको एआईआर दिलाने में भी आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करूंगा। Thanks a lot guys for watching this video, and अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं बहुत जल्द लाइव बैच में। Thanks a lot.